स्टूडेंट्स, जैसा कि आपको पता है कि पंद्रह तारीख से यानी पंद्रह सितंबर यानी फिफ्टीन सितंबर से आपके एग्ज़ाम स्टार्ट हो रहे हैं और आपके इंग्लिश के चैप्टर में जो सिलेबस है उसमें एक comprehension आएगा, ठीक है। और उस comprehension में कैसे आप हैंडल करोगे उसी के बारे में मैं आज आपके साथ डिस्कशन करूँगा, ठीक है। इस इस वीडियो में मैं जो आपको comprehension समझा रहा हूँ इसका मतलब ये नहीं है कि यही comprehension आएगा, ठीक है। ये एक इसका फॉर्मेट है कि इस तरह का comprehension आता है और आपको उससे किस तरह से डील करना है, ठीक है। इसी इस वीडियो में हम बस इतना ही जानेंगे, ठीक है बच्चों, ठीक है। comprehension का मतलब क्या होता है कि आपको एक पैराग्राफ दिया रहता है, ठीक है, और उस पैराग्राफ को से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन होते हैं और आपको उस पैराग्राफ में से उस क्वेश्चन को आ, को देख करके और लिखना होता है, ठीक है। जैसे यहाँ पर एक पैराग्राफ दिया है आपको, ठीक है। तो सबसे पहले जब भी ऐसा कुछ comprehension आता है, एक पैराग्राफ आता है और आपको उसमें से दिए गए क्वेश्चन को उसमें से छांट के लिखना होता है, तो सबसे पहले उस पैराग्राफ को एक दो बार अच्छे से सब पढ़िए, ठीक है। जैसे मैं पढ़ रहा हूँ, Gandhi ji was Hindu and an Indian, the greatest in many generation. Gandhi ji क्या थे? एक हिंदू थे और एक भारतीय थे और आ, बहुत सारे जनरेशन में बहुत सारे आ, स, आ, जो युग हैं उनमें महान थे, सबसे महान थे, ठीक है। उसके आगे लिखा है he was the proud of being Hindu and an Indian. उनको अपने हिंदू होने और अपने भारतीय होने पर बहुत ही गर्व था, प्राउड था। To him India was dear because he had represented throughout the ages certain truth and values, ठीक है। वो इंडिया के क्या थे? प्रिय थे, क्योंकि उन्होंने पूरे जीवन रिप्रेजेंटेड थ्रू आउट एजेस, पूरी उम्र क्या किया, सत्य और जो वैल्यूज़ होते हैं, जो आ, मतलब चीज़ों का निर्माण किया गया, सिद्धांतों का निर्माण किया गया, पूरी उम्र उन्होंने उसको फॉलो किया, उनको उनका पालन किया। But throughout the but throughout he was intensely religious, परंतु पूरी थ्रू आउट पूरे होने के बावजूद, but throughout he was intensely religious, परंतु मतलब ये सब फॉलो करने पर भी वो पूरी तरह धार्मिक रहा करते थे। Came to be called father of the nation, उन्हें देश के पिता कहा जाता है। Yet no narrow religious or national bond confined his spirit, उनकी जो स्पिरिट थी, भावना थी, उसके लिए कोई भी धर्म और कोई भी राष्ट्र की सीमा निर्धारित नहीं है, ठीक है, मतलब छोटी पड़ जाती है। जैसे कुछ गांधी जी ऐसा नहीं कि हमारे देश में ही फॉलो किए जाते हैं, बहुत सारे ऐसे देश हैं जहाँ गांधी जी के विचारों को सम्मान मिला हुआ है, ठीक है, और साथ में हर धर्म के लोग उनको मानते हैं, ठीक है। तो वो धर्म और देश की सीमा से परे हो चुके थे। And so he become the greatest internationalist, इसीलिए वो एक महान अंतर्राष्ट्रीय व्यक्ति बन चुके थे, बन चुके हैं, थे, जो भी है। He believed in the basic unity of man, ठीक है, वो हमेशा व्यक्ति के एकता में, के सामान्य एकता में विश्वास करते थे। And underlying lying unity of all religion, और सभी धर्मों के एक होने में को, को अंडरलाइंग मानते थे। He devoted himself to the service of poor everywhere, उन्होंने हर जहाँ पे, जहाँ पे भी उनको गरीब व्यक्ति दिखा, उसके हमेशा उन्होंने सर्विस की, उनकी सेवा की, ठीक है। अब ये पैराग्राफ है, इसका सेंस समझा हमने क्या कह रहा है। उसके बाद देखिए क्वेश्चन है, what was Gandhi ji proud of. तो जब मैंने पढ़ा था तो आपको बताया था ना प्राउड ऑफ किस पे प्राउड ऑफ करते थे। तो देखिए आप यहाँ पर आ, ये देखिए आपको पहली लाइन में मिल रहा है, he was proud of being a Hindu and Indian. उनको अपने हिंदू होने और भारतीय होने पर गर्व था, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखो, why was India dear to Gandhi ji. ठीक है, गांधी जी भारत के प्रिय क्यों थे? तो देखिए आपको ये आपको यहाँ पे मिल जाएगा। टू हिम, देखिए to him India was dear because she had represented throughout the ages certain truth and values. इसका मतलब क्या है कि वो प्रिय थे तो क्योंकि उन्होंने पूरे जीवन सत्य और जो ट्रूथ और वैल्यूज़ को क्या किया, पूरे थ्रू आउट पूरे लाइफ जो है उनको पालन किया। ठीक है, तो बच्चों इसी तरह अगला क्वेश्चन है आपका, because लगा के लिख देना है इसको। और तीसरा क्वेश्चन है, why Gandhi ji called father of nation. Father of nation क्यों कहते हैं गांधी जी को? तो गांधी जी को फादर ऑफ नेशन किस लिए कहा जाता है? क्योंकि throughout he was intensely देखिए आप चौथी लाइन में, throughout he was intensely religious and came to called be father of nation. ठीक है, मतलब वो एक गांधी जी ना पूरे देश के लिए एक धर्म की तरह हो गए थे। ठीक है, सब उनको मानने लगे, जैसे एक, एक रिलीजन होता है लोग उसको मानते हैं, वैसे गांधी जी को लोग मानने लगे थे। इसीलिए वो एक देश के विच जो देश के पिता है इसलिए होने लगे कि क्योंकि घर में जैसे कोई बड़ा हमारे लिए कुछ करके जाता है तो हम उसको उनकी बातों को आगे भी बढ़ाते रहते हैं। तो वैसे ही गांधी जी भी जो हमें बता के गए वो आज भी हम, हम लोग मानते हैं, फॉलो करते हैं, इसीलिए वो उनको देश के पिता की उपाधि दी गई। तो वही यहाँ पे देखिए थर्ड का answer, Gandhi ji were intentionally religious, so he was called as the father of the nation. इस तरह आपको चौथा क्वेश्चन भी है, what made Gandhi ji great internationalist, किस चीज़ ने गांधी जी को इंटरनेशनलिस्ट बना दिया? तो सबको पता है कि गांधी जी क्या थे, किसी भी देश की सीमा और नेशनल बॉन्ड से परे हो चुके थे, उनकी स्पिरिट जो थी, इसलिए वो इंटरनेशनलिस्ट हो गए। ठीक है, अब आप ऊपर से देखिए एक दो तीन चार पाँचवा <coughs> नहीं चौथे में देखिए यही आपको मिल जाएगा, yet no, yet no narrow religious और national bonds confined his spirit and so become the great internationalist. ठीक है, आपको यहीं पे आंसर मिल गया। Give a suitable title to the above passage. अगर आपको ये पैसेज दिया है, ये पैरा दिया है और आपको जो है इसका कोई टाइटल बोला जाए तो क्या लिखोगे भाई, गांधी जी के बारे में बता रहे हैं तो गांधी जी से रिलेटेड लिख दीजिए फादर ऑफ नेशन। तो इस तरह से बच्चों कोई पैरा भी आ, कोई पैरा आएगा और आपको उससे में क्वेश्चन दिए होंगे, आपको छट के लिखना होगा। ठीक है, आई होप आप लोगों ने इसको समझ लिया होगा। और पेपर में किसी भी तरह का comprehension आता है, कैसा भी comprehension आता है तो उसे दो एक बार पढ़िए पैराग्राफ को, क्वेश्चन को पढ़िए, फिर समझिए क्वेश्चन क्या कह रहा है और पैरा से रिलेट कीजिए। ठीक है, तो इस तरह से आज आपका पूरी तरह से ग्रामर का सिलेबस ख़त्म होता है। और अब आप, उम, जो भी टाइम बचा है आप उसमें जुट जाइए, और अगर कोई प्रॉब्लम है तो आज मुझे कमेंट कर दीजिए ताकि मैं एक वीडियो बना के आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकूं। धन्यवाद।